तो welcome back to my channel Sangeeta vlog. कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ सब बहुत अच्छे ही होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। थोड़ी सी नासाज हूँ, मतलब थोड़ी सी ख़राब हूँ, क्योंकि तबीयत जो है ना कल से थोड़ी सी ठीक नहीं है, क्योंकि फीवर जैसा लग रहा है। बट कोई नहीं, ये सब तो चलता ही रहता है। अब जा रही हूँ, अभी मॉर्निंग का टाइम हो रहा है और अब जा रही हूँ मैं नाश्ता बनाने के लिए। नाश्ता आज नहीं बनाऊँगी, आज डायरेक्ट खाना बनेगा, क्योंकि हमारे यहाँ जो है गेस्ट आने वाले हैं। मतलब ऐसे आप लोग को वीडियो से तो पता ही चल गया होगा कि कौन है। फिलहाल अभी नहीं बताऊंगी, आप लोग पूरा वीडियो देखोगे तो खुद में खुद पता चल जाएगा आप लोग को। तो आज कुछ खास बनेगा। आज बहुत दिन के बाद मैं किचन में इतना स्पेशल खाना बनाऊंगी, क्योंकि आ, मतलब टाइम नहीं होता है, तो मतलब कुछ खास तो नहीं बना पाती, एज यूजुअल जैसे बनता है खाना वैसे बना देती हूँ। तो फिलहाल बातें कम करके वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और एक और बात, दिल्ली का मौसम जो है ना आज बहुत ही अच्छा है। कल रात से अच्छा हो रखा है, बारिश हो रही है, मौसम जो है ना इतना ठंडा है, मतलब अच्छा लग रहा है, क्योंकि गर्मी जो थी ना बहुत ज़्यादा हो रही थी गर्मी, तो थोड़ी बारिश हुई ना तो थोड़ी गर्मी जो है ना कम हुई है। और वीडियो को आप लोग जो है पूरा देखना, तो आज का वीडियो जो है ना बहुत ही अच्छा होने वाला है। सो प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को प्लीज़ पूरा देखिएगा। तो स्टार्ट करते हैं फिर।
मैं छोले बनाऊंगी, इसलिए मैं कुछ चना जो है मतलब सोक करके रात में ही छोड़ दिया था। और यहाँ पे कुछ टमाटर वे टमाटर और कुछ प्याज, हरी मिर्च ले लिया है, उसे भी कट कर लूँगी क्योंकि पनीर और शिमला मिर्च की भी सब्ज़ी बनाने हैं और कुछ छोले में भी जाएंगे। मतलब चने के साथ मैं खड़ा गरम मसाला और कुछ प्याज वगैरह डाल के मैं जो हूँ बॉईल करती हूँ। वैसे आप लोग देख ही रहे हो। यहाँ कैप्सिकम मैंने दो ही लिया है क्योंकि पनीर भी रहेगा, कैप्सिकम भी रहेगा और मतलब प्याज को स्क्वायर शेप में और शिमला मिर्च को मतलब कैप्सिकम को स्क्वायर शेप में कट कर लूँगी। यहाँ मैंने चना दाल ले लिया है, इसे भी मैं मतलब हल्दी और नमक डाल के बॉईल कर लूँगी, मतलब दो चार सीटी तक इसे बॉईल करूँगी क्योंकि मुझे तड़का बनाना है। इसे ये जब बॉईल हो जाएगा उसके बाद जो है मैं इसे इसमें तड़का लगाऊंगी। यहाँ प्याज और शिमला मिर्च को मैंने स्क्वायर शेप में कट कर लिया और सब्ज़ी के लिए जो प्याज लगेगा उसको भी कट कर लूँगी। और यहाँ पे शोक जो चना था उसमें कुछ गरम मसाला मतलब दालचीनी का टुकड़ा, बड़ी इलायची, छोटी इलायची और दो लौंग और कुछ प्याज, पानी डाल के मैं इसे बॉईल कर लूँगी।
यहाँ पे तड़का मेरा फ्राई हो गया, कितना अच्छा लग रहा है। और पनीर पनीर को भी मैंने अच्छे से कट कर लिया है।
मॉर्निंग बोलो, गुड मॉर्निंग बोलो, गुड मॉर्निंग। और ये देखिए मेरे लिए क्या लेके आए हैं, गजरा। अभी कुछ सामान लाने के लिए गए थे तो उनको ये दिखा, मतलब बेच रहा था तो वो खरीद लिए मेरे लिए। कितना सुंदर लग रहा है, मुझे बहुत पसंद है गजरा लगाना।
तीन चार चार सीटी मैंने लगाया है और ये अच्छे से बॉईल हो चुका है चना। तो मैं एक कढ़ाई चढ़ा दी हूँ और उसमें जब तेल गर्म हो गया तो उसमें हरी मिर्च और जीरा का मतलब तड़का लगाया। उसके बाद प्याज वगैरह काट के डाल दिया। और यहाँ पे मैं कद्दूकस करके दे रही हूँ अदरक, उसके बाद लहसुन वगैरह दे दिया। और सारे मसाले जो होते हैं इसमें मैंने ज़्यादा कुछ नहीं, छोले मसाले दिए थे और धनिया, हल्दी, मिर्ची पाउडर, थोड़ी थोड़े से मैंने इसमें कश्मीरी मिर्च भी डाला था, क्योंकि इसका कलर जो होता है ना कश्मीरी मिर्च से बहुत ही अच्छा आता है। जब मसाले थोड़ा सा भुन गए तो मैं यहाँ पे क्रश करके ना कसूरी मेथी होता है ना वो डाल दिया। इससे कलर मतलब इससे ना टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और ये जो जब मसाले अच्छे से भुन गए तो मैं कुकर में जित मतलब जो चने उबाल के रखा था वो उसी में डाल दिया, मतलब कढ़ाई में डाल दिया और अच्छे से मिला लूँगी। और इसे दो तीन मिनट तक अच्छे से उबाल लूँगी। और ऊपर से गरम मसाला का वो मतलब गरम मसाला डाल दिया था। और यहाँ पे मैं फटाफट पूरी जो बनेगा ना <laughs> उसी का मैं आटा मिला ले रही हूँ। यहाँ पे अजवाइन मंगरेला थोड़ा सा मैंने दिया था और थोड़ा सा रिफाइन मोइन में। और ये देखिए हमारा आटा भी गूंद गया। जब तक जो है हमारा छोला भी बन गया। हमारा देखिए कितना अच्छा कलर आया है, बहुत ही अच्छा बना था छोला। और यहाँ पे मैं पनीर कैप्सिकम का जो सब्जी है वो मैं बना रही हूँ। यहाँ पे मैं कैप्सिकम को थोड़ा सा लाल मतलब कढ़ाई में हल्का सा बस करना है, ज़्यादा नहीं करना है, इसे रेड नहीं करना है, बस डालना है और निकाल लेना है। उस, उसी तरीके से मैं प्याज को भी हल्का सा सॉल्ट करके निकाल लूँगी। और यहाँ पे थोड़ा सा उसी तेल में हरी मिर्च, दो चार जो दाने हैं वो अदरक के थे, दो काजू, और यहाँ खरबूजे का जो बीज होता है ना वो मैंने डाला था। आ, वो डालने से क्या होता है ना ग्रेवी काफ़ी अच्छा आता है, ग्रेवी का कलर भी बहुत अच्छा आता है और ग्रेवी अच्छा होता है। और यहाँ पे मैं प्याज डाल दूँगी।
दो प्याज मैंने लिया था और एक टमाटर बड़ा सा था, और इसे अच्छे से भून लूँगी कढ़ाई में। तो थोड़ा सा ये ना सॉफ्ट हो जाए उस उतना तक भूनना है, ज़्यादा नहीं इसे भूनना है, बस थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। मुझे एक कमेंट आया था कि मैम आप अपने बाल का केयर कैसे रखती हैं, क्योंकि मुझे आपके बाल जो है ना वो बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो मैं उसकी भी वीडियो जो है मैं जल्द ही लेकर आऊँगी, क्योंकि फ़िलहाल तो मैं भी नहीं उतना ध्यान दे पाती अपने बाल पे, बट जो भी मैं जैसे करती हूँ केयर उसके टिप्स में मैं ज़रूर आप लोग के साथ जल्द ही शेयर करूँगी। और ये जब भुन गया तो मैं इसे प्लेट में निकाल ले रही हूँ और इस मतलब ग्राइंडर मिक्स मिक्सर ग्राइंडर में इसे अच्छे से पीस लूँगी, बिना पानी के पीसना है इसे। वो देखिए कितना अच्छा आया है। और थोड़ा सा मैंने कढ़ाई में तेल डाला और वो जो मैंने पीसा था मतलब प्याज लहसुन वगैरह जो था वो सारा कुछ मैंने डाल दिया तेल में। और थोड़ा सा हल्दी पाउडर, हल्दी पाउडर मैंने ज़्यादा यूज़ नहीं किया था, बस थोड़ा सा डाला था। और इसमें कश्मीरी मिर्च ज़्यादा डाला था ताकि कलर जो होता है ना वो काफ़ी अच्छा आता है पनीर कैप्सिकम की सब्ज़ी में। थोड़ी सी मिर्ची पाउडर, थोड़ा धनिया पाउडर और थोड़ा सा किचन किंग मैंने डाला था, और टेस्ट के अनुसार नमक। ये देखिए मसाला जब भून गया तो मैं थोड़ा सा इसमें पानी डाल दी, ज़्यादा पानी नहीं, थोड़ा सा ही पानी डाली हूँ और इसे अच्छे से मिला लूँगी। पानी डालने के बाद कसूरी मेथी क्रश करके डाला। उसके बाद जो मैंने रोस्ट किया था, मतलब जो कैप्सिकम और प्याज, वो भी डाल दूँगी। और वो जब अच्छे से थोड़ा सा और ये गरम मसाला।
पूरा बन चुका और अब जो मतलब आने वाले हैं उन्हीं का वेट हो रहा है। अब लेट हो चुके हैं वो काफ़ी, तो मैं उन्हीं का वेट कर रही हूँ। और ये देखिए इसको क्रीम चाहिए खाने के लिए, मतलब जब भी मालिश होती है तब भी क्रीम चाहिए इसको खाने के लिए, खाती है क्रीम। बहुत बदमाशी करती है। अब तो बदमाशी इसकी मतलब बढ़ती ही जा रही है, जो जो बड़ी हो रही है वैसे ही बदमा बदमाशी बढ़ रही है इसकी।
थक गए इसलिए वहां पे खड़े हो गए हैं क्या कि कुछ देर आराम कर लूँ।
यहाँ मैं दीदी के लिए वाटरमेलन का जूस बना रही हूँ। उन्हें भी बहुत अच्छा लगता है, इसलिए मैं उनसे पूछ के ही बना रही थी कि मतलब आप आपको अच्छा लगता है या नहीं। <laughs> अगर नहीं अच्छा लगता तो मैं नहीं बनाती। तो इसे मैं अच्छे से मिक्सर में ग्राइंड कर ली थी। और ये देखिए, इसको पीने के बाद मैं थोड़ा मतलब थोड़ी देर बातें बातें करने के बाद मैं खाना निकालूंगी, क्योंकि दीदी ने मना कर दिया था कि अभी नहीं खाऊंगी, थोड़ा सा गर्मी ज़्यादा है ना, तो थक थक गई हूँ और थोड़ा आराम करने के।
बताइए आप लोग कैसे मना कर रहे थे आने के लिए? बाबू को देखने का मन नहीं कर रहा था
और ये देखिए हमारा, और यहाँ पे दोनों जो बाबू लोग हैं वो खाना खा रहे थे, मैं उनसे बातें कर रही थी।
तब कितने, अभी तो एक पेपर खत्म हुआ है, एक दो दिन में क्या रखा है?
ये हमारी बड़ी नंद है ननद है, लेकिन एकदम बड़ी सिस्टर की तरह हम दोनों रहते हैं।
से हेलो, हाँ हेलो बोलिए, कितना अच्छा स्माइल दे रहे हैं।
बहुत ही मज़ा आया इनके आने के बाद, सच बताऊं बहुत ज़्यादा मिस कर रही थी मैं इनको।
बेटा आप भी तो हेलो बोल दो, हर वीडियो में बोलते हैं। हम आप
ये है हमारी शाम वाली चाय, क्योंकि बातें करते करते मतलब सही बताऊं बहुत लेट हो गया और बहुत ही ज़्यादा मतलब मन लग रहा था इनसे मिलने के बाद, बहुत दिन के बाद हम लोग मिले थे। तो और यहाँ पे मैं जो हूँ चाय चढ़ा दी हूँ, और चाय वाय पीने के बाद जो है, क्योंकि बातें करते करते लेट हो भी लेट भी हो गया था, तो चाय बना ले रही हूँ। उसके बाद देखती हूँ, क्योंकि हम लोगों को कहीं निकलना भी है, मतलब यहीं आसपास ही जाएंगे, ज़्यादा दूर तो नहीं। तो ये देखिए चाय रेडी हो गया।
बाबू को भी ले लीजिएगा दीदी गोद में।
यहाँ हम लोग जो है रेडी हो रहे हैं बाहर निकलने के लिए, और ये देखिए निकल रहे हैं।
बैठ गई थी वहीं पे। हम तो यही सब। बाय बेटा, बाय कर दो, मम्मा नहीं जाएगी, बाय कर दो। तो तुम लोग चले जाओ, जाओ, बाबू लोग चले जाएंगे और बुआ भी चली जाएंगी और मैं भी, मैं यहीं रह जाती हूँ। जाओ, tata bye bye.
<laughs>
यहाँ देखिए बाबू का टॉयज़ खरीदा रहा है।
गॉगल्स खरीदाया है इसका।
दीदी ने बहुत सारा टॉयज़ उसके लिए खरीद रखा खरीदी थी बलून, लेकिन घर जाते ही बलून फूट गया।
हाँ हाँ
<laughs> इसका टॉयज़ का कुछ नहीं कर सकता।
खरीदाया है।
और यहाँ पे इसका गूगल्स दीदी खरीद रही हैं। मार्केट में भी मतलब हम लोगों ने बहुत ज़्यादा मस्ती की है, बहुत ज़्यादा इंजॉय किए। तो इसी के साथ मैं वीडियो को अब यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो आप लोग को पसंद आया है, अच्छा लगा है, ज़रूर अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ हमारे वीडियोस को लाइक कर दीजिएगा, और नई है हमारे चैनल पे तो प्लीज़ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दी कर दीजिएगा। और मिलती हूँ जल्द से जल्द नए वीडियो और ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए tata, bye bye, love you all, take care.